निलंबित आईएएस पूजा सिंघल को जमानत के लिए और इंतजार करना पड़ेगा। जमानत पर 26 जुलाई को सुनवाई होगी। ईडी की दाखिल चार्जशीट की सर्टिफाइड कॉपी की मांग पूजा सिंघल के वकील ने की। 27 जून को पूजा सिंघल ने अधिवक्ता के माध्यम से ईडी के स्पेशल कोर्ट में जमानत याचिका दाखिल की थी। पूजा की याचिका पर ईडी ने 12 जुलाई को रिज्वाइंडर कर दाखिल किया जवाब। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूजा सिंघल के खिलाफ 11 मई को ईडी ने प्राथमिकी दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी के बाद ईडी ने रिमांड पर लेकर 14 दिनों तक उनसे पूछताछ की। 25 मई को कोर्ट में पेशी के बाद न्यायिक हिरासत में भेजा गया है जेल। तभी वो जेल में है बंद, तभी से वो जेल में बंद है। 60 दिन में पूजा सिंघल समेत 7 के खिलाफ ईडी ने चार्जशीट दाखिल की है। हमारे सहयोगी दीपक एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सीधे उनका रुख कर लेते हैं। दीपक, पूजा सिंघल को अभी और इंतजार करना होगा, जमानत की सुनवाई अगली तारीख तय की गई है।
खूंटी मनरेगा घोटाले से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 11 मई को ईडी ने गिरफ्तार किया था और एफआईआर दर्ज करने के बाद गिरफ्तार हुई और उसके बाद कोर्ट में पेश किया गया था और 14 दिनों तक पूछताछ करने के बाद 25 मई को कोर्ट में पेशी किया गया दोबारा और उसके बाद उन्हें न्यायिक हिरासत में भेजा गया। तब से वो जेल में बंद है और जेल से बाहर आने के लिए उन्होंने जमानत की अर्जी पिछले 27 जून को दिया था कोर्ट में और उसके बाद इस मामले में ईडी ने जब समय मांगा था जवाब दाखिल करने के लिए और बीते 12 जुलाई को कोर्ट में ईडी ने जवाब दाखिल किया रिजॉइंडर फाइल करके और उस पर आज जमानत पर सुनवाई के लिए तिथि निर्धारित थी। कोर्ट में सुनवाई भी हुई, लेकिन पूजा सिंघल के अधिवक्ता द्वारा यह कहते हुए समय मांगा कि जो चार्जशीट ईडी के द्वारा दाखिल किया गया है उसका सर्टिफाइड कॉपी अब तक नहीं मिला है, जबकि सर्टिफाइड कॉपी की मांग को लेकर कोर्ट उन्होंने ये आवेदन दे रखा है लेकिन अब तक उसे मिला नहीं है।
जी
तो जब तक वो चार्जशीट देखेंगे नहीं क्या कुछ एलिगेशन लगाए गए हैं, क्या क्या सेक्शन लगाए गए हैं जो आईपीसी के सेक्शन है, तो उन तमाम चीज़ों को देखने के बाद ही वो बहस करेंगे। तो यही वजह है कि उन्होंने समय की मांग की, तो कोर्ट ने आगामी 26 जुलाई की तिथि निर्धारित की है। अब 26 जुलाई को अब देखना होगा कि जो ईडी के द्वारा जो कोर्ट में जमाना जो दिया गया है पिटीशन ये उस पर अब क्या कुछ बहस करता है जब उसकी सर्टिफाइड कॉपी मिल जाती है चार्जशीट की। तो उसके बाद जब 26 जुलाई को जब कोर्ट में सुनवाई होगी उसके बाद देखना होगा कि कोर्ट का क्या निर्णय होता है। क्योंकि एक लंबे समय से वो जेल में बंद है और जिस तरह से ये मनरेगा खूंटी से जुड़ा खूंटी मनरेगा घोटाला से संबंधित मामले पे उसके खिलाफ मामला दर्ज किया गया है और पूछताछ हुई थी और उसके अलावा कई जगहों पे पूछताछ हुई थी।
जी
खासतौर पे अगर बात करें तो अवैध खनन से संबंधित मामलों में पूछताछ हुई थी, पल्स अस्पताल के निर्माण से संबंधित मामलों में पूछताछ हुई थी, उसका जो अस्पताल का निर्माण कराया गया है, उस जमीन से संबंधित तमाम चीज़ों पर पूछताछ हुई थी। सीए सुमन कुमार सिंह, पूजा सिंघल और उनके पति अभिषेक झा से पूछताछ हुई थी और उसके बाद जो पूछताछ में सामने आई थी उसके आधार पर कई लोगों से पूछताछ की जा रही है। अब तक अभी भी जो कार्रवाई 6 मई से शुरू हुआ था ईडी का, वो कार्रवाई अब भी जारी है। अभी भी कई लोगों से लगातार पूछताछ की जा रही है। जैसे जैसे साक्ष्य मिलेगा उस आधार पर ईडी आगे कदम बढ़ाएगी और लोगों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करेगी। लेकिन जिस तरह से ये जो मामला है, खासतौर पर निलंबित आईएएस पूजा सिंघल से संबंधित मामला है, ये खूंटी मनरेगा घोटाला से संबंधित ये मामला दर्ज किया गया है और इस मामले में जो निलंबित ये कार्यपालक अभियंता था राम विनोद सिन्हा, उनका भी मामला जो ईडी के स्पेशल कोर्ट में वो चल रहा है। तो वो कई तरह के जो एलिगेशन खासतौर पे ईडी के द्वारा लगाया गया है, चूंकि 60 दिन में ही ईडी ने चार्जशीट भी दाखिल कर दिया है। अब देखने वाली बात होगी कि वो जो चार्जशीट दाखिल किया गया है उसका जो सर्टिफाइड कॉपी ईडी ये पूजा सिंघल के अधिवक्ता को मिलेगा और उसके आधार पर जब बहस करेगा तब उस बहस के बाद जब कोर्ट का क्या निर्णय होगा, ये सबसे अहम निर्णय होगा। और अगर उसमें अब देखने वाली बात होगी कि क्या पूजा सिंघल को राहत मिलता है या जेल से बाहर आएगी या फिर यूं ही उन्हें जेल में ही रहना पड़ेगा। जी।
शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आपका। तो पूजा सिंघल को अभी और इंतजार करना होगा जमानत के लिए। जमानत पर अब 26 जुलाई को सुनवाई होगी।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।